नमस्कार दोस्तों, wealth sky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि कल का मार्केट कैसा रह सकता है और क्या मार्केट अब कोई बड़ा मूवमेंट कर सकता है या नहीं कर सकता, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। तो फाइनली दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ऑप्शन चेन डाटा रीड करते हैं और देखते हैं कैसा मार्केट रह सकता है कल का ट्रेडिंग सेशन। सबसे पहले यहाँ पे रिफ़्रेश कर लेते हैं एक बार ऑप्शन चेन डाटा को और रिफ़्रेश हो गया है। मार्केट एट 11 में मैंने आपको वीडियो दिया था और यहाँ पे ये व्यू था, ठीक है ना, ये आप देख सकते हो चार्ट, ये बात का चार्ट है, ठीक है। यहाँ पे हमने सुबह आपको जो वीडियो दिया था मार्केट एट 11 में, मैंने आपको क्लियरली बताया था और पूरा एक्सप्लेनेशन दिया था। जिन लोगों को इंट्राडे प्राइस एक्शन देखना नहीं आता है या फिर वो कंफ्यूज होते हैं, अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हो, प्लीज़ जाके मार्केट एट 11 का वीडियो आज का ज़रूर देखिए। मैंने बहुत ही ज़्यादा उसको डीपली एक्सप्लेन किया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए हैं जो आपके काम आएंगे आगे आने वाले दिनों में इंट्राडे इंट्राडे ट्रेडिंग में, खासकर निफ्टी और bank nifty में। ये मॉर्निंग का चार्ट है, मैंने आपको क्लियरली बताया था कि यहाँ पे ये एक प्राइस एक्शन ऊपर का बन रहा था, लेकिन उसका जो स्टॉप लॉस था वो ये था जो कि ट्रिगर हो गया। तो मैं लॉन्ग पोजीशन बिल्कुल नहीं करूँगा, शॉर्ट में करूँगा। उसका जो स्टॉप लॉस था वो मैंने आपको क्लियरली बताया था 16,312 का और 16,315 का ये स्टॉप लॉस आप लगा के शॉर्ट कर सकते हो अगर आप करना चाहो। बाय मैं बिल्कुल नहीं करूँगा क्योंकि वो स्टॉप लॉस मेरा जो बाय का था वो ट्रिगर हो चुका है, ठीक है। फिर मैंने आपको चार्ट बना के दिखाया था कि किस तरीके से मार्केट रिएक्ट करेगा। तो सेम एज it is अगर मैं चार्ट को छोटा करता हूँ तो आप देख सकते हो कि पूरा मार्केट ऑलमोस्ट जो लो बना था 16,080 के 78 के आसपास का लो बना है और आप देख सकते हो ये पूरी गिरावट सेम एज it is जो पैटर्न हमने वहाँ किया था उसकी तरह आप देख सकते हो। ये एक यहाँ पे ये एक गिरावट आई और फिर मैं अगर इसको यहाँ पे एक्सटेंड करूँ तो ये यहाँ से फिर ये पुल बैक होके नीचे गिर गया। बना के दिखा देता हूँ आपको, आप देखो यहाँ से ये गया ऊपर, फिर ये पूरा। तो एक अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट आज के ट्रेडिंग सेशन में मिला है क्लियरली यहाँ पे। तो आपको ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि ये इंट्राडे प्राइस एक्शन किस तरीके से बनता है। सेम चीज़ bank nifty की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे bank nifty का चार्ट में आपको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। Same as it is bank Nifty का चार्ट था, पचास पॉइंट, चालीस से पचास पॉइंट का निफ्टी का टारगेट था और डेढ़ सौ पॉइंट का bank nifty का टारगेट था। ये टारगेट दिया था मैंने bank nifty का जो कि पैंतीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस का था। ये यहाँ पे हिट हुआ, उसके बाद ये रिवर्स कर गया। तो एज it is same आपका bank nifty भी यहाँ पे इसी तरीके से गिरता हुआ दिखाई दिया है। अब अब बात कर लेते हैं कल की। कल क्या हो सकता है? देखिए कल कुछ नहीं होगा, अगर सरप्राइज़ हुआ तो कोई मूवमेंट आएगा, अदरवाइज़ मेरे को एक्सपेक्टेशंस बिल्कुल नहीं है कि यहाँ पे कोई भी सरप्राइजिंगली बड़ा मोमेंटम होगा। मार्केट इसी रेंज को फॉलो करेगा जो कि निफ्टी की है आपकी 16,350 की और bank nifty की है आपकी 36,250 से लेके आपकी नीचे आप ले सकते हो 35,700 की। इसी रेंज के अंदर bank Nifty ट्रेड करता रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी आज का ट्रेडिंग सेशन निकल गया है और आज के ट्रेडिंग सेशन में एक मूवमेंट ऑलरेडी देखा जाए तो थोड़ा सा वॉलेटाइल मूवमेंट था। 15 मिनट का चार्ट हमने निफ्टी में लगा लिया है, तो इस चैनल में यहाँ पे ही ट्रेड करेगा। ठीक है, मैं इसको अभी आपको डीपली एक्सप्लेन करूँगा। एक बार मैं ये डिलीट कर दूँ सारे, अगर मैं चलिए पूरा ही हटा देता हूँ। ठीक है, ये 15 मिनट का चार्ट है निफ्टी का। सबसे पहले ऑप्शन चेन देखते हैं। ऑप्शन चेन में यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है सोलह हज़ार दो सौ सैंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है पुट साइड पे और कॉल साइड पे सिर्फ है सत्रह लाख का। ठीक है, सोलह हज़ार तीन सौ कॉल साइड पे इक्यावन लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट साइड पे तेईस लाख का ओपन इंटरेस्ट है। क्लियरली इंडिकेट कर रहा है मार्केट की जो एक्सपायरी हो सकती है वो सोलह हज़ार दो सौ से तीन सौ के बीच में हो सकती है। जो मैक्सिमम वॉलेटिलिटी रह सकती है वो आपकी रह सकती है सोलह हज़ार एक सौ पचास से लेके सोलह हज़ार तीन सौ पचास या फिर तीन सौ सत्तर भी ले सकते हो, नीचे एक सौ तीस भी ले सकते हो। ठीक है, ये क्लियरली ऑप्शन चेन डाटा में हमें समझ में आ रहा है। तो निफ्टी के केस में अगर पंद्रह मिनट का चार्ट मैं आपको लगा के दिखाऊं तो ये एक लेवल था, ऑलमोस्ट इसने ये जो ये गैप बना रखा था, इसकी जो अपर लेवल थी यहीं से सपोर्ट लिया है और ऊपर बाउंस कर गया था। तो हो सकता है ये कल के ट्रेडिंग सेशन में इस गैप को भी फिल कर दे, अगर कोई भी नेगेटिव क्यूज मिलते हैं इस गैप को फिल भी कर सकता है। बट 16,100 का जो लेवल है ये बाइंग लेवल ही बनेगा, यहाँ से बाउंस बैक आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। ऊपर की तरफ ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस है जो कि 16,350 पे आएगा। इसमें जो अगर एक्सपेक्टेशंस देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सोलह तीन सौ की कॉल लोग बेच रहे हैं और सोलह दो सौ की पुट बेच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप ये मान के चल सकते हो कि इसी पर्टिकुलर रेंज में मार्केट रह सकता है। ऑलरेडी पिछले वीक में एक बड़ा मोमेंटम हो चुका है, तो ज़रूरी नहीं है कि हर वीक में एक बड़ा मोमेंटम मिले। अब मार्केट यहाँ पे साइडवेज चला जाएगा और कंसोलिडेट करने की कोशिश करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि ज़्यादातर रिटेल ट्रेडर को एक्सपेक्टेशंस है पिछले वीक जो मूवमेंट आया था वैसा ही दोबारा से आएगा और वो एक प्रॉफिट कमा सकते हैं, क्योंकि पिछले वीक में वो कमा नहीं पाए। ठीक है ना, तो इसीलिए यहाँ पे जब भी कोई शार्प मूवमेंट बनता है तो लोग एग्रेसिवली बाइंग करने लग जाते हैं। जैसे कि bank Nifty में आज काफ़ी लोगों का मेरे पास फ़ोन कॉल आया कि हमने ये कॉल ले रखी है छत्तीस हज़ार दो सौ की, तीन सौ की, चार सौ की, और उसमें वो ट्रैप हैं। जबकि मैंने मार्केट एट इलेवन में आपको क्लियरली बता दिया था कि ये जो प्राइस एक्शन बना है ये बेसिकली ट्रैपिंग प्राइस एक्शन है। आप जो मार्केट होगा वो नीचे की तरफ आ जाएगा और वो सिर्फ फंसाने के लिए था। तो एज it is हमारे चार्ट के अकॉर्डिंग ही मार्केट ने बिहेव किया। अगर आपने नहीं देखा वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, मार्केट एट 11 का आज का वीडियो। तो यहाँ पे जो मेरा जो क्लियरली जो bank nifty और निफ्टी के लिए व्यू है, bank Nifty 36,200 से लेके आपका 35,700 के बीच में ही ट्रेड करेगा bank Nifty, और निफ्टी आपका 16,350 से लेके 16,150 के बीच में ही ट्रेड करेगा। जो भी करना है मेरे को इसी रेंज के अंदर मैं करने की कोशिश करूँगा, तो आपको यही व्यू रखना है। अगर ये कल दोबारा से ये लो की तरफ बढ़ता है और सोलह दो सौ को ब्रेक करता है तो आप 16,120, 130 के लिए इसको शॉर्ट कर सकते हो। 40 से 50 पॉइंट आपको मिल जाएँ, एग्जिट हो लीजिएगा। इससे ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी के एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा। जब भी अगर देखा जाए तो ग्लोबल मार्केट में कोई ऐसा नेगेटिव सिनेरियो नहीं है। bank Nifty के लिए भी सेम आपका जो लेवल है पैंतीस हज़ार सात सौ, छः सौ के रेंज में आपको यहाँ पे बाइंग प्रेशर मिलेगा यहाँ पे, और वहीं पे आपको अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी है अगर आपको कोई भी सेलिंग कर रहे हो। छत्तीस हज़ार के पास इसने क्लोजिंग दी है, तो अल्टीमेटली अगर देखा जाए तो ये छत्तीस हज़ार का शॉर्ट स्ट्रेडल यहाँ पे क्लियरली बिकता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम bank Nifty के चार्ट पे यहाँ पे देखते हैं, देखो छत्तीस हज़ार आपको दिख रहा है अठारह point eighteen point seven lakh call side पे और पुट साइड पे थर्टीन पॉइंट थ्री लाख का ओपन है। ज़्यादातर स्मार्ट पीपल छत्तीस हज़ार का शॉर्ट स्ट्रेडल बेच रहे हैं क्योंकि उनको एक्सपेक्टेशंस है मार्केट कहीं नहीं जाने वाला, ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, इसीलिए वो इस लेवल को सेल कर रहे हैं। और अगर प्रीमियम की बात करें तो अभी भी ऑलमोस्ट दो सौ, चार सौ, करीब पाँच सौ दस का प्रीमियम है। तो 510 का प्रीमियम काफ़ी अच्छा होता है। ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो बारह हज़ार के आसपास का प्रीमियम है, काफ़ी बड़ा प्रीमियम है। अगर यहाँ पे एक दो दिन और इसने काट लिए, एक दिन भी काट लिए तो दो हज़ार रुपये यहाँ पे मिल जाने हैं क्लियरली। तो इसीलिए यहाँ पे शॉर्ट स्ट्रेडल बनाया जा रहा है। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो डाउ फ्यूचर अभी सौ पॉइंट नीचे दिखा रहा है, तो देखेंगे यहाँ पे ओपनिंग होने के बाद कैसा क्लोज होगा। बट फिलहाल सौ पॉइंट कोई ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है यहाँ पे मार्केट के लिए, क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये सौ पॉइंट ऊपर गए थे साहब, आज फिर नीचे आ गए, तो इनके लिए भी पैंतीस हज़ार ही के आसपास ही ये घूमना पसंद कर रहे हैं। आप देख सकते हो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अभी ये दिखा नहीं रहा क्योंकि मार्केट की जो टाइमिंग है वो नियरेस्ट हो चुकी है, बट ये आपका सौ डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर चढ़ के बंद हुआ था, तो आज सौ पॉइंट नीचे गिर रहे हैं, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता यहाँ पे हमारे मार्केट के लिए और ग्लोबल मार्केट के लिए। तो आपको नज़र क्या रखनी है, यही रेंज पे सबसे ज़्यादा नज़र रखिए। इस रेंज के बाहर जब तक मार्केट नहीं निकलता तो आप इस रेंज को प्ले आउट कर सकते हो with the help of short straddle और स्ट्रेंजल। अगर आप ऑप्शन सेलर हो, अगर आप ऑप्शन बायर हो, तो कोशिश करो कि इन लेवल के एजेस पे ही ऑप्शन बाय करने की, यानी अगर आप सोलह हज़ार तीन सौ पचास के आसपास जाते हो, तब आप पुट बाय करो नेक्स्ट वीक की, ठीक है ना, ताकि प्रीमियम डिके आपका धीरे हो और आपको प्रॉफिटेबिलिटी मिलने के चांसेस ज़्यादा हो, ठीक है। या मंथली बाय करो, जब आप नीचे पहुंचते हो सोलह हज़ार एक सौ पचास के नीचे सोलह हज़ार सौ पे पहुंचते हो तो उस टाइम आपको कॉल बाय करनी है। मंथली बाय कर सकते हो या नेक्स्ट वीक की बाय कर सकते हो, जो आपको ठीक लगता है वो कर सकते हो। यहाँ पे सोलह हज़ार आपका मैक्सिमम स्टॉप लॉस है अगर आप लॉन्ग साइड की पोजीशन में हो, और ऊपर की तरफ आपका अगर आप शॉर्ट साइड की पोजीशन में हो तो ऊपर आपका सोलह हज़ार पाँच सौ आपका मैक्सिमम स्टॉप लॉस है। तो इन सारे लेवल्स को आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होते तब तक आपको एग्रेसिव बाइंग नहीं करनी है, अपना एक लॉट दो लॉट में ही काम करना है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।